Hello Friends, Welcome to My Tech Support Channel Friends, हो सकता है कि आपके पापा या फिर आपके नाना या फिर आपके दादा जी के अकाउंट में पैंशन के कुछ पैसे आते होंगे तो Friends, अगर आपने अभी तक SBI के नए रूल्स को नहीं देखा है, नहीं समझा है तो फिर आपको देखना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि आपके नाना जी या फिर आपके पापा जी के अकाउंट में जो भी पैसे आ रहे हैं तो वो बंद हो सकते हैं तो Friends, आज के इस वीडियो में यही सब कुछ डिसकस करने वाला हूँ, यही सब कुछ आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप regular अपनी पैंशन ले सकते हैं तो अगर आप सब कुछ जानना चाहते हैं तो फिर देख तरी इस वीडियो को लाश्ट तक So Friends, हाल ही में State Bank of India ने अपनी official website पे एक post के जरीए बताया है कि अगर आप 30 November से पहले पहले अपना जन प्रमाल पत्र उसे worth certificate भी बोल सकते हैं इसको अगर आप अपने bank account से link नहीं करवाते हैं, अपने bank account में जमान नहीं करते हैं तो आपकी जो pension आ रहे है वो आना बंद हो जाएगी, अब यहां पर यह हो सकता कि काफी सारे लोगों के जो birth certificate है वो होंगे ही नहीं तो इसको apply कैसे करना है, इसके दो तरीके है apply करने के, या तो फिर इसे online apply कर सकते हैं या फिर आप offline भी apply कर सकते हैं तो अब यह हम आपको online के बारे में बताते हैं, तो अगर आप अपना online birth certificate बन बाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक website पर जाना होगा, उसका जो name है वो है आपको इसका number मिल जा, तो इसको आप अपने bank account में जमा कर दीजे, वहाँ पे आपके account से इसको link कर दिया जाएगा, उसके बाद आपकी जो pension है वो आना रुकेगी नहीं, वो लगातार आती रहेगी आज के इस वीडियो में यही सब कुछ आपको पसंद आओ, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आथा तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करें, नई वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकोन को दबाएं, जिससे कि हमारे ने वीडियो में तब तक के लिए, थैंक्यू फ्रेंट्स